नमस्कार मित्रों आज की प्रेस्वार्ता में मेरे साथी असुनी जी और मैं आप सभी का रदेश से स्वागत करते हैं सबसे पहले तो आज प्रदानमंत्री मोधी जी का जन्मदिन है पूरे देश में कई संस्थाए जन्मदिन को सेवा पकवाडे के नाम से मनाने का नेने किया है जो हरसार कलते हैं 17 सप्टिम्बर से 2 अक्तूबर इपंदरा देश भर के सभी जरूरत मंद्द लोगों की सेवा में हमारे जैसे कई कारेकरता इसको लगाएंगे प्रदानमंत्री जी एक छोटे से गाउ के गरिब परिवार में जन्म लेकर दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र के प्रदानमंत्री बने न केवल प्रदानमंत्री बने 10 साल में दुनिया भर से 15 अलग अलग राष्ट्रों ने इनको अपना सर्वोच पुरसकार देकर नक्रिवल प्रदानमंत्री जी हमारे देश का गोरो बढ़ाया है अध्य देश की 140 करोड की जनता बहुत मन के साथ इनके दिरगायूस के लिए प्रभू प्रात्ना कर रही है मैं और असुनी जी भी वो प्रभू प्रात्ना के साथ अपने आपको संबद्न करते हैं मित्रो आज की प्रेस्वारता मोदी जी की तीसरी सरकार के पहले 100 दिनके कामकाज पर आपको सुचना देने के लिए बुलाई गई जैसा आप जानते हैं लगातार दस साल भारत के विकास को समर्पित भारत की सुरक्षा को समर्पित और भारत के घरीब वो के कल्यान को समर्पित सरकार चलाने के बाद इस आम चुनाओं में तीसरी बार भारतिय जनता पार्टी को और हमारे साथिय दलो को सरकार बनाने का एक जनादेश जनता ने दिया इसके परिणाम सरुप साथ साल के बाद पहली बार कोई एक नेता तीसरी बार अपनी घोशना के साथ देश का प्रधान मंत्री बनकर देश का नेत्रू तो कर रहा है साट साल के बाद पहली बार इसमें रादितिक स्थीरता का माहोल आया है और नितियों के सातत्यों को भी हमने अनुभव किया है और नितियों की दिशा, नितियों की घती और नितियों को क्रियानवयन करने की सटिकता ये तीनों दस साल तक बरकरार रखकर ग्यारवे साल में प्रवेश करना मैं मानता हूँ बहुत कठीन है दुनिया के कई देशों में भी देखागा जहाए एक प्रकार से वाइबरंट लोक तंत्र है वहाँ पर ऐसे बहुत कम ही उदान दिख्याई पड़ते हैं और इसका कारण है कि दस साल में देश की बाहरी सुरक्षा देश की आंतरिक सुरक्षा और देश की रक्षा प्रणाली इसको मजबूत करकर एक सुरक्षित भारत बनाने में नरेंद्र मोधी सरकार ने बहुत बड़ी सफलता मोधी जी के नित्रूत में प्राप्त की है सिक्सा के अंदर आमुल चूर परिवर्तन हमारे चीर पुरातन सिक्सा सैक्षिनिक मुल्यों को समाहित करते हुए हमारी भासाओं को गवरनवाईत करते हुए और आधूनिक से आधूनिक सिक्सा को समाहित करते हुए नई सिक्सानिती लाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है। जब मेकिन इंडिया का नारा दिया गया, काफी लोग इसका मखोल उडाते थे। मगर आज मैं बहुत फक्र के साथ कह सकता हूँ कि भारत पूरी दुनिया में उत्पादन का सबसे चहता कैनर बन चुका है और यह वास्तविक्ता है। हमारी बिजिटल इंडिया की योजना को दुनिया के कई देश समधना भी चाहते हैं, सुकार ना भी चाहते हैं। उसको अपने विकास का आधार भी बनाना चाहते हैं। इकोनोमिके 13 के 13 पेरामिटर्स में चाहे बैंकिंग हो, चाहे मुद्रा स्फित्य हो, चाहे विकास दर हो, हर पेरामिटर में हमने डिसिप्रिन लाई हैं और प्रगती भी की हैं। अंतरिक्स के ख्षेत्र में आज सभी लोग भारत का अंतरिक्स के ख्षेत्र में भ्रवी से उजवल हैं, इसको एकनोलेज करते हैं। दस बर्स में आजादी के बाद पहली बार दुनिया ने रीड की हड़ी वाली विदेशनिती को देखने का मौका मिला है। भारत की विदेशनिती में मेरे जैसे कई लोगों को रीड की हड़ी दिखाई नहीं पड़ती थी, अब भारत की विदेशनिती में रीड की हड़ी दिखाई पड़ती है। दस साल में देश के साट करोड गरीबों को एक ही दस साल में घर, सोचाले, गैस, पीने का पानी, बीजली, पांच किलो मूद का नाज और पांच लाग तक की स्वास्त की सुवेधायें देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है। और हमें लक्स लेकर चले हैं कि अगरी बार जब चुनाओं में जाएंगे इस देश में कोई व्यक्ति घर बगर का नहीं होगा। युवाओं के लिए धेर सारे मौके तरासे गए हैं। आज भारत का युवाओं भारत के नए प्लेटफॉम पर खड़ा होकर विश्वके युवाओं के साथ दो-दो हाथ और उसे आर्थ संपनता को ध्यान में रखकर लाए गए हैं। जिसके देश के अनाज के भंडार भी भरे रहेंगे, आत्म नीवर होकर हम एक्सपोर्ट की स्थिति में आएंगे और किसान की माली हालत भी सुद्रेगी। अमरुत काल का जब वर्स आया, मैं इसका साक्सि हूँ, कई सारे सुजाव आये थे। और मोदी जी ने हमेशा की तरह अपनी अनूठी स्टाइल से अमरुत काल के वर्स को इस तरह से मनाया, कि जब अमरुत काल का वर्स समाप्त हुआ, तो अमरुत काल सुरू हुआ। और 140 करोड लोग 2047 में महान भारत की रतना के संकल्प के साजिदार बने और भारत के विकास की यातरा के भी साजिदार बने। एक प्रकार से 140 करोड की जनता को इतने महान लक्स के साथ जोड़ना ये बहुत वड़े विश्वसनी अता का प्रमान है जो मोदी जी में देश की जनता देखती है। तीसरे मेंडेट के बाद 100 दिन समाप्त हो रहे हैं, 100 दिन में लगबग लगबग 15 लाग करोड रुपय की परियोधनाओं को चालू किया गया है। 100 दिन को मैंने 14 स्तमगों में बांटा है, मैं एक-एक करकर सब के लिए कुछ न कुछ कहना चाहूंगा। इंफ्रास्ट्रक्चर का जहां तक सवाल है, 100 दिन में 3 लाग करोड की परियोधनाओं हमने घोसित भी किया, इंप्लिमेंटेंटेंशन भी शुरू हुआ है। माराश के वद्वान में 76,000 करोड की लागत से मेगा पॉर्ट वनेगा, जो पहले दिन से ही 2010 प्रमुक बंदर गाओं में सामिल होगा। 49,000 करोड की 25,000 अनकनेक्टेड गाओं को जोडने की योजना, ए योजना 100 की आबादी वाले गाओं को भी जोडेगी। तो एक प्रकार से मजले, टोले और आदिवासी क्षेत्रों की छोटी वसाहतों को भी अब रोड से बारमासी करेंक्टीद दी जाएगी। 50,600 करोड की लागत से भारत के बड़े रोडों को भी बढ़ाने का नेनाय नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है। वारानसी में लाल बादूर सास्त्री इंटरनेशनल एरपोर्ट, पस्यम मंगाल में बागडोगरा, बिहार में बिहिटा में उन्नयन और अगत्ती और मिनी कोई में नवी हवाई पट्टी बना कर परियतन को बड़ावा देने के लिए आगे बढ़े हैं। बैंगलोर मेट्रो के फेज तीन, पुने मेट्रो, ठाने इंटिग्रर रिंग मेट्रो और कई सारे मेट्रो के प्रोजेक्ट भी हमने इस वाद दिन में आगे बढ़ा है। किसानों को और कुशी का जहां तक सवाल है, सत्तरवी की प्रदान मंतिर किसान सन्मान योजना की, साड़े नौ करोड किसानों को बीस अजार करोड रूपया वितरित किया गया, और अभी तक कुल 12 करोड 33 लाग किसानों को 3 लाग करोड रुपया वित्रित किया गया है खरीब फसलों का MSP बढ़ाया गया है मैं MSP पर जरूर कहना चाहूंगा कि आप लोग भी आंकडों का ध्यान करियेगा UPA सरकार और कॉंग्रेस की राजय सरकारों से कई गुणा ज्यादा MSP की खरीदी भारतिय जनता पार्टी की नरेंदर मोधी सरकार ने की है अमारी NDA सरकार ने की है यही बताता है कि यह सरकार किसानों के घीतों को समर्पित है मक्के से इथेनल के उत्पादन के लिए सहकारी चीनी मिलो के इथेनल उत्पादक इकाईयों का मल्टिफिड इथेनल इकाईयों में डुपानतरण किया गया है अब वुन्हकेवल गन्ने के रस से मक्के से भी इथेनल उत्पाद कर पाएंगे तो जिस वक्त देश में चीनी की जरूर्यात होगी तब गन्ने का रस का उप्योग नहीं होगा, मक्के का उप्योग होगा और चीनी ज्यादा होगी तब चीनी के रस से इथेनोल बनेगा हमने प्याज और बास्मती चावल की नियुनियतम निरियात मुल्य MEP को हटा दिया गया है, प्याज पर निरियात सुल्क 40 प्रतिसत से 20 प्रतिसत करा है और एग्री शोर नाम का एक नया फंड लॉंच करने का भी हमने काम किया है मध्यमवर्ग को भी इसोव दिनों में कई सारी राहत दी गई है, टैक्स राहत साथ लाग तक की आए पर अब कोई टैक्स नहीं लगेगा वन रैंक वन पेंसन का तीसरा वर्ज संसकरन लागू कर दिया गया है और तीन करोड घर प्रदान मंत्री आवास योधना के तहट स्विक्रूत किये गए हैं सहरी योधना के तहट एक करोड घर और घ्रामेल इलाकों में दो करोड घर प्रदान मंत्री सुर्यगर मुप्त बिजली योधना एक प्रकार से 2024 के बीच धाई लाक से ज्यादा गरों में सहर उर्जा का सिस्ट्रिम अब तक लग चुका है एक अनूठी योधना है जिससे मध्यमवर के परिवारों का बिजली का बिल्तो मुप्त होई जाता है साथ में सहर उर्जा के हमारे लक्स की पूर्टी के लिए भी वो कंट्रिब्यूट करते हैं PME Bus सिवा एनवार्मेंट फ्रेंड्ली सिस्ट्रिम तयार करने के लिए लगबग 3400 करोड की सहायता से हमने PME Bus सिवाओ की स्विकृति दी है और स्टार्ट अप को वित्ति रहत और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट अप पर 31% का बोज डालने वाले एंजल टेक्स को समाप्त करने का भी नेनए भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने दिया है नेशनल इंडस्ट्रियल कोरिडर डेवलोप्मेंट पोग्राम के तहर बार इंडस्ट्रियल जॉन बनाये जाएंगे वो कहीं न कहीं बड़े नेशनल हाईवे से लिंक होंगे इसके आसपास होंगे नेशनल इंडस्ट्रियल कोरिडर डेवलोप्मेंट पोग्राम के तहर बारा इंडस्ट्रियल जॉन देश के हरक शेत्र में बनाने का हमने नेनए किया है सबसे महतोपूर्ण नीने मद्यमवर के लिए मुद्रा रून की सिमा दस लाग से बढ़ा कर बीस लाग कर दी गई है पुराने रून का जिन्होंने सफलता पुर्वक भुकतान किया है वो सभी को इसका फाइदा मिलेगा MSME के लिए क्रेडिट गारंटी स्कीम सुरू की गई छोटे व्यापारियों और छोटे उद्यम्यों को बिना गारंटी से इससे रून मिल पाएगा और उनके व्यापार को नई सरलता और सामर्थ दोनों मिलेगा ससक्त युवा एक किसी भी देश के विकास की प्राथमिक सर्थ है दो लाख करोड के PM पेकेज की घुशना हमने की है जो पांच साल में चार करोड दस लाख युवाओ को इसका लाब पहुँचने वाला है एक करोड युवाओ को टॉप कंपनी में इंटर्णसीप के अउसर एलाउंस और एक मुश्त सहायता रासी देने का भी नेनय हमारी सरकार ने किया है केंद्र सरकार ने भी लगबग लगबग कई हजार नियुक्तियों की गुशना की है कैपिटल एक्स्पेंडिचर को बढ़ा कर 11,11,000 करोड तक पहुचाना यह अपने आप में एक मिल का पत्थर है इससे कई युवाओ को रोजगारी के नए अवसर पैदा होंगे और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी मजबूत होगा PLI स्कीम और 12 इंडेस्ट्रिल जौन के विकास से भी तजग्य युवाओ की नौकरियों का स्रूजन होगा स्टार्ट अप और MSME के लिए जो वित्य प्रोस्ताहन हमने दिया है वो भी युवाओ के लिए कारगर साबित होने वाला है दिन डायल अंतियोदय योधना के तहट 10 करोड से अधीक महिलाओ को संगठीत कर 90 लाग से अधीक स्वयम सहायता जूत बनाए गए हैं और लगपती दिदी योधना के तहट 11 लाग नई लगपती दिदियों को ये 100 दिन में प्रमान पत्र दिया गया है एक करोड से अधीक लगपती दिदियां प्रतिवर्स एक लाग रूपया सालाना कमाई कर रही हैं ये महिलाओ के लिए एक लाग का रासी एक स्वपन मना जाता था आज हो स्वमान के साथ अपना जीवन जी दे इसके साथ परियटन दिदियों जो गाईड का काम करेगी परियटन मित्रों और ड्रॉन दिदि के माध्यम से सेल्प हल्प ग्रूप और युवाओं को परियटन से जोडने का काम भी हमने किया है प्रदान मंत्री जन जातिये उन्नत ग्राम अभियान इसके तहट 63,000 जन जातिये गाउं का पून विकास किया जाएगा जिसे 5 करोड आदिवासियों की आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा ये युदना के तहट गाउं को प्राथमिक जरूरियातों से और प्राथमिक सुविदाओं से संपून यूक्त किया जाएगा अनुसरी जन जाति के दिव्यान व्यक्तियों के लिए 3,000,000 नए पहचान प्रत्र एक अभ्यान चलाकर एक 100 दिन में दिये गएं एक लव्य मॉडल आवासियों विध्यालय एक नए पहलूओं के साथ नए आयामों के साथ फिर से इंट्रिडूज हो रहा है वकप संसोधन विधेक 2024 वकप संपत्यों के प्रबंधन और संडक्षन और उसके दुरूपयोग तिनों के कमिटेड है और आने वाले दिनों में पाहलामेंट में इसको पारित किया जाएगा आयुशमान भारत योधना आद्देश के कई करोड लोगों के जीवन का सरल जीवन का आधार बनी हुई है पांच लाग तक का स्वास्त से जुड़ा सभी खर्चा एंडिये की नरेंडर मोधी सरकार उठा रही है और ये प्रधान मंत्री जी का बड़ा महतो कांक्सी पोग्राम है अब जैसा हमने हमारे गोशना पत्र में वादा किया था सत्तर वर्स या उससे अधीक आयू के सभी वुरुद्ध नागरिकों को पांच लाग तक का मुप्त कवरेज दिया जाएगा इसमें जो घरीब घर में सत्तर साल से अधीक वाले लोग हैं उनको अपने काड के अलावे और पांच लाग दिया जाएगा तो उनका कवरेज एक प्रकार से दस लाग तक किया जाएगा करीब करीब साड़े चार करोड परिवारों के छे करोड व्रुद्ध नागरिकों को इसका फाइदा मेगा इसमें आई की कोई सिमा नहीं रखी गई 75,000 नई मेडिकल सीटे बढ़ा कर हम मेडिकल एजुकेशन के लिए विदेश पर की निर्भरता को लगबग लगबग समाप्त कर देंगे हमारी पूरी रिक्वार्मेंट एप 75,000 सीट बढ़ने के साथ ही पूरी हो जाएगी और इसके लिए हमने 3 साल का लक्स रखा है यह में ठीका करन के लिए उसको डिजिटल बनाने के लिए यूविन पॉर्टल भी यही 100 दिन में सुरो किया गया और देश के डॉक्टर की एक सेंट्रलाइज रिपोजटरी बनाने का काम भी इसी 100 दिन में हुआ है 23 अगस्त को पहला अंत्रिक्स दिन मनाया गया है इससे कीशोरों को और युवाओ को अंत्रिक्स के खेत्र में रूची लेने के लिए प्रोचसाहन देने के लिए और उनका हैंड होडलिंग करने के लिए धेर सारी योदना इस सुरू की गई अंत्रिक्स टार्टप के लिए 1000 करोड के वेंचर कैपिटल फंड की योदना भी हुई आपदा प्रबंदन के लिए राष्टियत डेटाबेज और ग्रामिन भूमी रेकोर्ड के लिए भूवन पंचायत पोर्टल भी सुडू किया गया सेमी कंड़क्टर गुजरात के सानन में सेमी कंड़क्टर की 21 थापित की गई और मैं आपको बड़े विश्वास के साथ बताता हूं कि आने वाले 10 सालों में भारत सेमी कंड़क्टर के क्षित्र में एक बहुत बड़ा प्लेयर बनके उपरेगा लॉइन ओडर का जहां तक सवाल है पुराने बिटिशरों ने बनाए हुए अपराधिक कानूनों को बदल कर एक जुलाई 2024 को तीन नए कानून इंप्लिमेंट किये गए भारतिय दंड सहिता भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिता और भारतिय शाक्स अधिनियम ये तीनों क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम के पूर्ती करने वाले कानून आने वाले दिनों में हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम को न केवल लोक भोग्य बनाएंगे लोगों को न्याय मिलने का एक सरल रास्ता होगा समय पर नियाय मिलने की सरुवात होगी और मैं बड़े विश्वास के साथ आपको बताना चाहता हूँ कि तीन साल के बाद जब इसका complete implementation समाप्त होगा हम दुनिया में सबसे आधूनिक criminal justice system रखने वाले देशों में से एक बन जाएंगे सहरी बाड प्रबंदन के लिए 6350 करोड लुपिय की नई योदना देश में पहली बार लाई गई लदाख में पांच नई जिले बनाए गए 25 जुन को समविदान हत्या दिन मनाने का फैसला करकर आने वाली पीडी को emergency जैसे काले दोर से देश को न गुजरना पड़े इसलिए जागरूत करने का एक हमेशा के लिए प्रयास करने का नेना लिया गया पुर्वत्तर में हाइड्रो इलेक्ट्रो परियोदनाओं की मनजुरी दी गई लगबग 41 करोड उपिया के साथ और राष्ट्रिय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को सेकंट रिज को भी सुरू कर दिया गया मित्रो पीम मोदी जी का यूद के बीच में रूस और यूक्रेन की महत्वपूर यात्राओं पूरी दुनिया आज के साथ नजर गड़ा कर बैठी है पहली बार भारत में इन्योशकों की विश्व धरोहर समीति की बैठक हुई आने वाले दिनों में इससे हमारी कई धरोहरों को वापिस लाने में हमें बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है आपदा प्रबंदन अधिनियम इसको दोजार चौबीस में लोकसभा में पेश किया गया है और मैं मानता हूं कि अर्बन फ्रड मेनेजमेंट अगनी समन सेवाएं ग्लेसियर जिल्वी स्पोर्ट फ्लड और अन्यट डिजास्टर के मिटिगेशन के हितु यह जो आपदा प 554 करोर की योधिना भी इस सब विशिष्ट आपदाओं के लिए मिस्चित किये गए हैं चार सतंबर को 35 सालों के संगर्ज के बाद त्रिपूरा में एनलेप्टी और एटी टी एप के साथ 37 समझोता किया गया मानस हेल्प लाइन नार्कोटीक्स की रोकदाम के लिए और सु पर अपराद के लिए सस्पेक्ट रजिस्ट्री भी तैयार की जाएगी इतना सारा जो काम उसको अंजाम देने में सफलता मिली है उसका कारण है जब हम चुनाओं में गए रादनितिक पार्टियां और चुने हुए प्रतिनिती तो चुनाओं में गए थे परन्तु मोदी जिने चुनाओं के छे मेंने पहले ही बीरोक्रसी को एक काम दिया था कि पाइपलाइन में जितनी भी चीजे पड़ी है जो भी नई सरकार आएगी उसके लिए समाप्त करकर रखे जिससे देश के विकास के घती में बाधान उत्पन हो इसी का परिणाम है कि ये लगबग ल इंडरिंग भी समाप्त कर चुके हैं इसके कारण देश की विकास की गती न केवल बढ़ेगी देश सुरक्सित संपन होगा और नई सिक्सा निति को इंप्लिमेंट करकर सिक्सा के सिक्षा में भी हम आगे बढ़ेंगे मैं आशा करता हूं कि मोदी जी के नेत्रुत में ये जो विकास का रत चला है वो आगे पर भी चला रहेगा इसका हम सभी को विश्वास हैं अब आप सब इसके बारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो जरूब पूचिए सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद दूँगा हिंदी के प्रती जो आपका अनुराग है हिंदी को अंतराश्टे भासा बनाने की बात आपने कई है लेकिन मेरा सवाल है विक्षित भारत में जो राजनेतिक विमर्स है भासा का जो विमर्स है उस पर सवाल करना चाहता कॉंग्रिस के एक सांसत जैप्रकाश जी ने कहा है कि महिलाएं अगर लिपिष्टिक लगाकर और पाउडर लगाकर एक मिटेक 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 जी सब्सक्राइए और रोज आपके लिए उपलब दूँ आज के प्रेस कॉंफरेंस का विस्यानतर नहों इसके लिए मेरे आप से सबसे विननती है कि सौत दिन में अगर कोई सवाल हो तो जरूर करियें रूची नहों तो उत्पन करके भी करिए नई सर बोच्वी यह बहा का जो मर्ज है विक्षित भारत में कितना सार्थक होगा केंद्रिय मंत्री रवनीत विट्टू जी ने प्रतिपक्ष के नेता राㅎ खाहने को आतंक आप पोलेटिकल सवाल की दिशा में नजा ये मैं धर通रता से नीजउब दूगा बार-बार कहना पड़े अच्छा नहीं लगता है जहां तक भासा का सवाल है मैं सपष्ट कर देता हूँ हमारी सरकार मानती है कि कोई भी देश अपनी स्थानिय भासाओं को समाप्त करकर विकास नहीं कर सकता है स्थानिय भासाओं के साथ हमारा इतियास हमारी संस्कूती और हमारी परंपराय जुबी हो इसलिए नई सिक्सा निती में हमने प्रात्मिक सिक्सा स्थानिय भासाओं में हो इस पर बड़ा आग्रह किया है और राजबासा का जहां तक सवाल है मैंने बहुत स्पष्ट किया है क किसी यस्थानी बासा से कोई परदान नहीं है तैंटर बीवाग ही अब एक आसा पोर्टल लेकर आएगा किसी भी बासन का किसी भी लेक कार जिसी भी आलेक का कुछ सेकंडों में ही संभिदान की अठावी सुची की सबया कुछ leakhouse दैनिावाट सिक्स्टी सेही ऐंसे मैं शेली शारा हूई हुए निगे उनने शेवह स्सेजियर से इनाय निस अजंची सेесь सर आविशमयन भारत के बारे मेरा सवाल है सरकार ने जो है सतर साथ और शोपर के लोगों के लिए ऊस मैं सामीर कर रहा है तो सर्प मेरे स्वाल है कि क्या सरकार की कोई ऐसी योजना है कि Middle और Lower Middle Class को भी इस योजना में शामिल किया जाए मैं समूद नहीं पाया आउशमान भारत में सर्फ क्या कोई शिमा नहीं रखी कोई भी व्यक्ति को फाइदा मिलने वाला है देश के सभी 70 साल से वरिष्ट नागरीकों को फाइदा मिलेगा है तो स्वाभाइक रूप से मध्यमवर्ग और उच्चतर मध्यमवर्ग और कोई लेना चाहे ना चाहे मुझे मालूम नहीं है मगर कोई करोड़ों पती भी लेना चाहे तो वह एंटाइटल होगा तुक टूफिफिफटी फाइब सर मैं अमित हूँ टाइमस सर एक सवाल है सौधिन के जो अचिवमेंट्स की बात हो रही है उसमें तमाम चीज़ें हैं लेकिन विपक्ष ये कह रहा है कि जो रेलवे है रेलवे में जिस तरह से हाथ से हो रहे हैं जिस तरह से चीज़े हो रही है और कई लोग के उसको देख लिखा गया है किस तरह से सामने हुए तो क्या लगता है कि उसमें सेबर्टाइज वाली भी चीज हो रही है या कोई साजिश है उसमें जानविच के सरकार को बदनाम करने की कोशिश रेल भाद से के जरिए जवाब आपने ही दे दिया मित मैं क्या बताओ बताईए मित्रो रे दिवारन करने के लिए सरकार कटिवद्ध है आपके सवाल किसे अलावे भी मेरी मिगत दो दिन में अस्विनी जी से लंबी बात हुए उन्होंने पुरा रोड मैप तयार कराया है हाज से अगर सडियंत्र है तो वो भी लंबा नहीं चलेगा और जहां-जहां कोई और चीज की जरूयत है गैप से इसको भी बढ़ दिये जाएंगे 107 एकसुसाथ सर मैकरस्ट मोहन शर्मा भारत एकस्प्रेसे आवी रेल्वे से ही सवाल था लोगों के मन में एक शिंता है कि जिस तरीके से ट्रेन की पट्रियां तोड़ने की कोशिश की जा रही है तो एक लार्जर पहमाने पे देश को साबोटाज क्या मतलब बहुत बड़े पहमाने पे हत्या करने की कोशिश की जा रही है और सबसे ज्यादा जो दिक्कत यह है मैं से बहुत छोटा सा लूंगा कि सर इस पर पूरा सिस्टम मतलब विपक्स पूरी तरीके से मौन है कि इसकी आलोचना क्यों नहीं करता क्यों चाहता है कि देश जो है एक तरीके से गड़े में चल कि हम स्कीम भी बना रहे हैं और आगे पर कोई सेबोटेज की घटना नहूं इस पर क्रियान वन कर रहे हैं अभी अभी इस प्रकार की वृत्ती नजर में आई हैं हम इस पर कठोरता से संग्यान भी लिया है और एक योजना लेकर भी आ रहे है 93 से नमस्ते में अखिलेश शर्मा एंडी टीवी से तीन आप राधी कारूनों में बदलाव किया गया है जो अंग्रेजों के जमाने चले आ रहे कानून थे उनको बदल दिया गया आमूल चूल परिवर्तन का यह एक प्रयास है लेकिन अदालतों में लाखों करूनों कैसे लंबेत हैं लंबे समय से लंबेत हैं तो इनका जमीन पर कब तक असर देखने को आएगा आदमी को न्याय कब तक मिल पाएगा देखे समस्या साथ अर्थ में आपने जो उठाई बड़ी गंभीर है परन्तु आप तीनों कानूनों का अध्यान करेंगे तो हमने तीनों स्तर पर जुडिशरी के स्तर पर प्रोसीकुशन के स्तर पर और इन्वेस्टिजेशन के स्तर पर तीहत्तर जगय पर समय मर्यादाओं को कर्टेल करने के लिए नए कानूनी प्रावदान लाए है हमने इन्वेस्टिजेशन को साइंटिफिक करने के लिए एफैसल को कंपलसरी किय है जिसे कोई और ज्यादे साख सकी जरूरत नपड़े साइंटिफिक एविडेंस के आधार पर ही किसी को सजा दिलाई जा सके मैं विश्वास करता हूँ कि तीन साल के बाद आने वाले तीन साल के बाद जो भी एफायर रेजिस्टर होगी इसका एक साल में सुप्रीम कोड तक केस का फाइनलाईजेशन हो जाए 272 हाँ देख रहे हैं एक एक अपको आवसर भी लेगा ने आपको का 272 हाँ मैं सर मैं विजयता सिंगू दा हिंदू से सर आप जब पिछली बार मनीपूर गए थे पिछले साल तो आपने कहा था पंदर दिन में वापस जाएंगे और आपके आने के बाद वेव्स में वाइ तो महाँ पे रूमर भी चल रहा था कि चीफ मिनिस्टर को रिजाइन करने बोला है उसको लेक उसके बाद गवर्नर के घर पे रूमर बोला इसलिए सर और वहाँ पे गवर्नर हाँस में भी काफी पत्रा हुआ जो हम कहीं और नहीं देखते हैं किसी देश के किसी हिससे में तो मनिपूर के लिए क्या स्टाटेजी है हंडरे डेज में दिखे जहां तक मनिपूर का सवाल है सो दिन में हमने जो यह गटनाओ का मूल है भारत म्यानमार सिमा इसका फैंसिंग सुरू कि कर दिया है 30 किलोमेटर फैंसिंग समाप्त हो चुका है और पूरी 1500 किलोमेटर से ज्यादा जो सिमा है इसको फैंसिंग करने का बजेट भारत सरकार ने एप्रूव कर दिया है एक नंबर दो हमने वहाँ पर स्टेटेजिक जगों पर CRPF को सफलता पूर्वक लॉंच करने का कारेकरम भी समाप्त कर दिया है नंबर तीन हमने जो गुश्पैट होती थी उसको रोकने के लिए म्यानमार और भारत के बीच में जो आवाजाही का एक समझोता था उसको भारत की और से रद करकर सिर्फ विज़ा के बेज़ पर ही आजा सकेंगे एक आनून भी लाए है नंबर चार कई सारे सुरक्सा लेप्सिस थे मतलब चीद्र थे इतनी बड़ी सिमा पर उसको पूरा करने का काम भी किया गया है अभी हाली के दिन में दो गटनाए तिन दिन तक इंसक गटनाए हुई इसको छोड़कर विगत तिन महिनों में कोई बड़ी गटनाए नहीं हुई थी अब मनिपुर में अभ अच्छे से कंट्रोल ले पाएंगे स्थानियत दोनों जातियों से हमारा समवाद भी है क्योंकि नसलिय हिंसा है जब तक समवाद होकर दोनों के बीच में समाधा नहीं होता कोई परिणाम ही निकल सकता हम कुकी ग्रूप के भी चर्चा करें और मतई ग्रूप से भी चर्च सेवेंटिनाइन सर क्योंकि अभी आपने मनिपूर का जिकर किया और कल सरकार के द्वारा एक इनिशेटिव लिया गया था कि जो अफॉर्डबल कॉमोडिटीज वहां के लोगों को और दी जाएगी और सेंटर्स और बनाए जाएंगे सर इससे आम जनता को कितना फायदा और कितने लोग इसका बेनेफिट ले पाएंगे दिखे वहां पर एक रोड ब्लॉक कर दिया गया था अब ब्लॉकेज जैसा कोई प्रॉब्लेम नहीं है परन्तु जो बीच में घटना हूँ इसके कारण ट्रांस्पोर्टर भाई वहां स सभी दुकानों से आम जनता को उचीत नाम पर सारी चीजे लगबग स्वहत चीजों का लिश्ट बनाया जिसमें टूटपेश, ब्रत, साबून इस सारी चीजे भी है खाने पीने की अमूमन सभी व्यवस्ता है वो एक रहत दर पर मिलने की सुरुआत होगी इस से निच्ची उन्तालिस नमबर संते जी नमस्कर मैं प्रदीप को मैं बोलो हूं फैनेंशनल जर्नलिस यह क्या नाम है आपका जो इंफ्रस्ट्रक्चर तुम पाटिया उंचा कर रहे हो सवाल भूल गए हाँ ने मैं दो तिन लिए इंफ्रस्ट्रक्चर में आपने जो पैसा की बात कहा है वो पैसा जूट सर मैं सब्ढहिएं शर्ट मैं से इनका जो भी कासि संसय का सरका सवाल इसी से कंटीनू है सर कासि से सा कुले कर सर कुछ है क्या सर इसमें क्यूंकि अपॉजीशन काफे सीजिए जबभी सेंस सेंसेंस के लिए घुषना करेंगे इस सभी चीज़ों को सारुष देने करते 17 पीछे 17 पीछे 17 पीछे 17 पीछे सर मैं रविकांत राय हूं टाइम सनौन भारत से सर पिछले कुछ दिनों से देखा गया है कि कुछ मुस्लिम संग्ठन जो है मस्जिद के बाहर एक QR कोड को चिपका रहे हैं वो कह रहे हैं कि इसको ज्यादा से ज्यादा स्कैन करो ताकि सरका के उपर दबाव बने जो वर्फ एमेंड्मेंट बिल आप लोग लेकर आने वाले हैं जो जेपीसी के पास है वो ना आ सके है चले इसमें मैं कोई टिपन ही नहीं करना चाहता कर भी नहीं सकता संसत की समीति इस पर काम देख रही है कुछ लोगों ने संसत की समीति के में भी इसको उजागर किया है, कंप्लेंस की है, ऐसी मेरे पास जानकारी है परन तुए तो संसतिय समीति को देखना है कि एक सीर नेरी कैसे करना, जैन्यून पक्स या विपक्स की सिकायते हैं इसको कैसे सुनना और जो इस तरह के मास्ट पोग्राम है इसको कैसे डिल करना, वो उस प्रियोजना अपलोगा की रही है वन नेसन वन एलेक्षिंटंग उसको लेकर क्या योजना है और कब तक इसको लागू कियाने की संपहवना है ससी सट्कार के कारेकाल में वन नेसन वन एलेक्षिंट हम लागू करें 95 अ परिशे दीजीए पर प्रेजंटिंग प्रफिबिम बालाइफ फ्रम असाम आइसाप मेरे क्वेशन से मनिपूर के साथ ही हैं सारा प्रम इनिस्टर नेन्डर मुदी जी का बादे हैं और इस बादे में मनिपूर में वीजित करने का कुछ डिस्ट्टियन एनॉस करके कुछ ऐसा कुछ है क्यों प्र करने का मनिपूर का स्वाल कर सकते हैं बहस्त नहीं कर सकते हैं सर्टी फूर सर्ट दीपक रंजन पीटिय वीडियो सर्विसेस हैं आपने सौ दिनों में पंद्रा लाग करोर उपय के परियोजना के मंजूरी की बात कही है इसमें नकसल प्रभावित बोर्डर एडियाज और एसफिरेशनल डिस्टिक्स के विकास डेवलपमेंट के लिए इसमें क्या थाका है रहें दखें नकसल प्रभावित शेत्रो और हमारे आकांक्सी जिले हैं उसके विकास के लिए धेर सारी योजनाई चल रही है नकसल प्रभावी जिलो के लिए विशेश रूप से जो मिसिन लिंक वारे रोड थे इसको इस वादिन में हमने एप्रूव किया है और लगबग लगबग 6,000 नए टावर कॉम्मिनिकेशन के लिए लगाने का नेने किया ह और 1500 स्कूले नई खोली जाएगी सस्ता राशन की दुका ने 378 खोलने का नेने किया गया है और सभी गाउं जो अब नकसल समस्या से मुक्त हुए हैं इसको कैंदर सरकार और राजे सरकार की 300 योधनाओं से 100% सैचुरेशन करने का हमने नेने किया है जहां तक आकांक से जिलो का सवाल है आकांक सी जिलो को देश के सामान्य जिलो के स्तर पर लाने के लिए आकांक सी तैसिल की योजना भी अब इंप्लिमेंट की जा रही है तो आकांक सी जिले के तह जितनी भी तैसिल है वो सभी तैसिल भी अपने सभी साथी तैसिलों के साथ परदा क करकर आगे निकलने का प्रयास करेगी तो तैसिल एड्मिस्ट्रेशन को भी इसके नए लक्स दिये गए हैं मैं मानता हूं इससे आकांग से जिलों के विकास को एक गती मिले कि वर नाइंटी सर अमिर पांडे नियूज एटीन इंडिया से हूँ सर पूर्वोतर में शांती प्रक्रिया के आपने बात की तो रोड मैप क्या है अगले कितने समय में आप सारे जो अलगावादी संगटन है गुरवादी संगटन उनको आप जहां तक पूर्वोतर में टेरिजम का सवाल है मनिपूर में जो चल रही है नसली इंसा है इसको थोड़ा अलग रखे क्यूंकि नसली इंसा और टेरिजम अलग होता है टेरिजम का सवाल है हमने अब तक पूर्वोतर में सीमाओं के समझोते के साथ अलग-अलग समझोते के ग्यारा समझोते किये हैं और 10,900 टेरिश्टों ने हथ्यारी युवाओं ने आत्मसमरपन करकर मेंस्ट्रिम में आये हैं अब सिर्फ एक ही टेरिश्ट संगठन बचा है इसके साथ भी हमारी वारता चालूँ दस नमबर 10 प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी जी का विजन रहा है कि इस सरकार में सरसंजेश हर्वाओं इंडिया न्यूस चैनल से प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी जी का विजन रहा है कि किसी भी तरीके से रोजगार बढ़ना चाहिए रोजगार पर प्रदानमंत्री जी का फोकस रहा ह तो ये जो सो दिन की जितने भी आपने भी जिक्र की इंफरास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट से लेके सारी चीज़ें, आपको कितना विश्वा से कि इन से रोजगार बढ़ेगा और कितना बढ़ेगा। इस सबसे भी रोजगार का सूजन होगा, तो हर नई पहल जो होती है, वो अटोमेटिकली स्वाभावी कुर्प से रोजगार का सूजन होती है। जितना कहा है उतना चापोगे तो भी एक दिन तो निकल ही जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जाएगा।